गुड मॉर्निंग। आज vocab का 25th डे है और आज का जो शब्द है, आज का जो वर्ड है वो है ब्री या ब्रीफ। ठीक है, ब्री या ब्रीफ का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ब्रीफ या शॉर्ट। चलिए इसी को इस्तेमाल करके हम लोग बहुत सारा शब्द बनाएंगे और पढ़ेंगे। ज़्यादा शब्द नहीं है आज। चलिए, सबसे पहला शब्द है एब्रीवेट। ठीक है, सबसे पहला शब्द है एब्रीवेट। एब का मतलब हो गया टू, एक सेकेंड, एब का मतलब हो गया टू, और ब्रेव का मतलब, ब्रीफ का मतलब हो गया ब्रीफ। ठीक है, ब्रीफ का मतलब होता है शॉर्ट, और ए टी जो है वो बर बनाने के लिए यहाँ पर इस्तेमाल किया गया। तो मतलब किसी चीज़ को ब्रीफ करना, छोटा करना, उसी को बोलेंगे क्या? एवरीवेट। यानी कि एवरीवेट का मतलब क्या हो गया? एवरीवेट का मतलब हो गया छोटा करना। ठीक है, एब्रीवेट का मतलब छोटा का मतलब कोई भी अगर वर्ड है या फ्रेज है या कोई टेक्स्ट है उसको छोटा करना, उसी को बोलेंगे एब्रीवेट। इसी का अगर, अ, सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स हो जाएगा शॉर्टेन। शॉर्टेन यानी कि छोटा कर देना। बेसिकली एब्रीवेट में हम लोग कोई भी वर्ड हो गया या फिर कोई फ्रेज हो गया या फिर कोई टेक्स्ट हो गया, उसको छोटा करते हैं, उसको बोलते हैं एब्रीवेट करना। ठीक है, एब्रीवेट। और इसी का एंटोनिम्स, एब्रीवेट का एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा एक्सपांसन, यानी कि एक्सपैंड हो जाएगा या फिर इनलार्ज हो जाएगा। देखिए एग्जांपल मैं देता हूँ इसका एब्रीवेट का। जैसे कि मान लीजिए सबसे बढ़िया एग्जांपल है, जैसे मान लीजिए लिखा हुआ प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर लिखा हुआ, तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर का एब्रीवेट कैसे होगा? एक शब्द इसको छोटा करते हैं, इसका कैपिटल पी उठाते हैं पी, और इसका एम उठाते हैं तो पी एम। तो पी एम क्या हो गया? प्राइम मिनिस्टर का शॉर्ट फॉर्म हो गया। ठीक है, पी एम। उसी प्रकार से और भी कुछ ले सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए एन सी ई आर टी लेते हैं, N C E R T, ये क्या है? एन सी ई आर टी ये है क्या? ये एब्रीवेट है किसका? ये एब्रीवेट है किसका? N for national, C for council for education, education and research training, research, research and training, ठीक है, रिसर्च एंड ट्रेनिंग, ठीक है, रिसर्च एंड ट्रेनिंग। तो यहाँ पर एन का मतलब हो गया नेशनल, सी फोर हो गया काउंसिल, ई फोर हो गया एजुकेशन, आर फोर हो गया रिसर्च और टी फोर ट्रेनिंग हो गया। तो ये, ये जो यहाँ पर जो टेक्स्ट है, यहाँ पर जो सेंटेंस है, इसका शॉर्ट फॉर्म हो गया एन सी ई आर टी, तो यही हो गया एब्रीवेट, यानी कि ये शब्द जो कहलाएगा एब्रीविएशन कहलाएगा किसका? National, uh, council for, uh, education research training का, uh, मतलब एब्रीविएट कहलाएगा, एब्रीविएशन कहलाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा शब्द है हमारे सामने एब्रिज। ये एब्रिज का मतलब भी होता है छोटा करना, लेकिन इसमें थोड़ा सा एब्रीवेट से डिफरेंट है। कैसे है देखिए, ए का मतलब हो गया कुछ नहीं है, ए का मतलब विदाउट होता है, लेकिन यहाँ पर ए का मतलब वो नहीं है। यहाँ पर ब्री जो है, ब्री का मतलब हो गया ब्रीफ, ठीक है, यानी कि छोटा करना, शॉर्ट करना। तो एवरेज का मतलब होता है क्या? छोटा करना। कोई भी कहानी है, कोई भी किताब है, उसको छोटा करना, उसके बिना मतलब को बदले हुए, बिना किसी भी चीज़ का बिना मतलब बदले हुए कोई भी कहानी हो गया या फिर कोई किताब हो गया, कोई भी स्पीच, कोई भी कहावत, कोई भी घटना हो गया, उसका बिना मतलब बदले उसके लैंग्वेज को, उसके शब्दों को छोटा करना ही कहलाएगा क्या, अब्रिज कहलाएगा। यानी कि प्रिसिस, इसका हम लोग सिनोनिम्स बोल सकते हैं, प्रिसिस, ठीक है, प्रिसिस इसका सिनोनिम्स बोल सकते हैं, प्रिसिस राइटिंग सुने होंगे। अब्रिज का अगर हम लोग एंटोनिम्स बोल सकते हैं, इसका एंटोनिम्स आराम से अब्रिज है तो इसमें अन लगा दें, अनअब्रिज्ड, ठीक है, अनअब्रिज। तो अगर अब्रिज का हम लोग डेफिनेशन बोले तो shorten, shorten without shorten of of any film, book या फिर speech without losing the sense, without losing, losing का स्पेलिंग गलत है, लूजिंग the sense, उसी को बोलेंगे क्या, अब्रिज बोलेंगे, ठीक है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। अब आते हैं ब्रिज, अब क्या है, ब्रीफ है, सॉरी ब्रिज नहीं है, ब्रीफ है, ठीक है। ऐसे अगर मान लीजिए ब्रिज वर्ड आया तो ब्रिज को ही थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। ब्रिज, ब्रिज का मतलब क्या हो गया, ब्रिज का मतलब भी होता है शॉर्ट करना, ब्रीफ जो है वो शॉर्ट करना। तो जैसे कि मान लीजिए एक नदी है, ठीक है, ये नदी है, तो यहाँ नदी बह रहा है, तो आप ये नदी को पार नहीं कर सकते ना, तो आप कैसे पार करेंगे, ऐसा जगह जाएंगे जहाँ नदी ख़त्म होता है, वहाँ से घूम के यहाँ पर पहुँचेंगे, इस तरफ पहुँचेंगे। तो ये एक, एक ऐसा चीज़ बनाया जाता है जो क्या करता है, आपको इसका शॉर्टेस्ट रास्ता बताया जाता है। इस प्रकार से ब्रिज का मतलब भी क्या हो गया, शॉर्ट करना हो गया। खैर यहाँ पर आपके पास है ब्रीफ। ब्रीफ का मतलब होता है डायरेक्ट मतलब होता है ब्रीफ, यानी छोटा कर देना, शॉर्ट कर देना, कम कर देना, शॉर्ट। ब्रीफ का मतलब हो गया शॉर्ट। इसका हिंदी अगर बोले तो संक्षिप्त करना हो गया, संक्षिप्त करना, या फिर कह सकते हैं थोड़े समय का, शॉर्ट टाइम के लिए थोड़े समय का, ठीक है, थोड़े समय का, समय का, ठीक है, थोड़े समय का। और थोड़ा आपको लोगों को जो शब्द है उस पर भी ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि क्लियरली मैं लिख नहीं पाता हूँ यहाँ पर पैड में, ठीक है। तो इसका अगर हम सिनोनिम्स की बात करें ब्रीफ का, इसका सिनोनिम्स हो जाएगा कंप्रेस्ड भी हो जाएगा, कंप्रेस्ड, ठीक है, कंप्रेस्ड भी हो जाएगा इसका सिनोनिम्स। चलिए आगे बढ़ते हैं ब्रीफ के बाद। ब्रीफ के बाद शब्द है हमारे पास, लास्ट शब्द है ये ब्रेविटी। ब्रेविटी का मतलब होता है, ये काफ़ी अच्छा, ये क्वालिटी है। ब्रेविटी क्या है, क्वालिटी है, क्वालिटी है। इसको बोलते हैं, हिंदी में पहले लिख लेता हूँ, इसको हिंदी में बोलते हैं संक्षिप्तता। संक्षिप्तता मतलब ब्रेविटी का ऐसा क्वालिटी है ना, जो व्यक्ति किसी भी चीज़ को कम शब्दों में बोल दे उसी को बोलते हैं ब्रेविटी। मतलब कम शब्दों में बोलने की कला को बोलते हैं ब्रेविटी। लिख देता हूँ, कम शब्दों में बोलने की कला, उसी को बोलते हैं क्या, ब्रेविटी बोलते हैं, ठीक है। इसका सिनोनिम्स हो जाएगा, इसका सिनोनिम्स हो जाएगा कंसाइसनेस, कंसाइसनेस। इसी का एंटोनिम्स हो जाएगा लॉन्जेविटी, लॉन्जेविटी। लॉन्जेविटी मतलब किसी चीज़ों को खींच कर लंबा कर देना, वो कहलाएगा लॉन्जेविटी, ठीक है। कोई कोई व्यक्ति मतलब बड़े से बड़े घटनाओं को बिना उसका सेंस गवाए कम शब्द में ही बोल के निकल जाता है, वो गया ब्रेविटी, ठीक है। तो आज का शब्द समाप्त होता है यहीं पर, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं अगले क्लास में।